लंबे काले घने बाल किसकी चाहत नहीं होते मगर अपनी इस व्यस्त जीवन शेली और गलत खान पान के आदितों के कारण हम अपने काले और घने बालों को खोते जा रहे हैं आज मैं आपको इस बाल जढने की समस्या से निजात हम कैसे पा सकते हैं इसके बारे में बताऊंगी आप ही की किचन के मार्थ हमसे जो इंटर्नल पोशन की हम बात करें तो आयरन और केल्शियम की कमी जो है वो में बज़ा होती है बाल जढने का और इसको पूरा करने के लिए हम केल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए हम हम दूद और नारियल का सेवन कर सकते हैं पालक का सेवन कर सकते हैं गाजर का सेवन कर सकते हैं और सेब वाइटमिन C का एक बहुत रिच सोर्स आवला हमारे हेर लॉस को प्रिवेंट करने में बहुत हल्प कर सकता है आवले को हम कच्चा भी खा सकते हैं और बॉयल करके भी खा सकते हैं और आवले को ग्रेट करके इसमें शहध मिला के एमटी स्टमक इसका यूज़ करें तो और इसके रेगिलर प्रियोग से हमारे बालो बाल बीरने के समस्या से हम बहुत हल्प नजात पा सकते हैं अब हम बात करते हैं external nutrition की जहां external nutrition की बात आती है तो बालों को जड़ने से रोकने के लिए हफते में एक बार massage head massage बहुत ज़रूरी है यह massage हम किसी भी तेल से कर सकते हैं सर्दियों में हम जैतून का तेल यूज़ कर सकते हैं और इसके अलावा हम महा भ्रिंगराज तेल जो एक अईरुवेदिक तेल है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं जिन लोगों के बाल ओईली है या जो ओवरनाइट नहीं रख सकते बालों को वो तुबह head massage करके उसके एक घंटे बाद भी बाल दो सकते हैं और बाल धोने से पहले ओलिंग के बाद और धोने से पहले हम आवला पाउडर की पेस्ट बना के वो भी बालों में अपलाई करें और उसके एक घंटे बाद बाल धोएं तो हमारे बाल जढ़ने बहुत कम हो सकते हैं और बाल धोने के लिए हम अगर शेंपू की जगह आवला रीठा और शीका काई इसका पेस्ट बना के बालों में लगाएं और उससे बाल होएं या फिर उन्हें रात वर भेगो के रख दें और सुबह उस पानी से बाल होएं तो वो हमारे शेंपू की कमी को पूरा कर सकता ह और विदाउट केमिकल्स प्योर हर्ब से हमारे बाल बहुत साफ और बहुत हेल्डी रह सकते हैं